2 अप्रैल 2022। पहला पाठ यिर्मयाह का ग्रंथ अध्याय 11 पद संख्या 18 से 20 तक। प्रभु ने मुझे सावधान किया तो मैं जान गया, उसने षड्यंत्र मुझ पर प्रकट किया। मैं तो वध के लिए ले जाए जाने वाले मेमने के सदृश भोला भाला था। मैं नहीं जानता था कि वे यह कहते हुए मेरे विरुद्ध षड्यंत्र रच रहे थे, हम वह हरा भरा वृक्ष काट गिराएं, हम उसे जीवितों की दुनिया से उठा दें, जिससे उसका नाम लेने वाला कोई न रहे। विश्वमंडल के प्रभु, तू न्यायी है, तू मनुष्य के हृदय की थाह लेता है। मैं उन पर तेरा प्रतिशोध देखूंगा, क्योंकि मैंने अपना मामला तेरे हाथों सौंप दिया है। यह प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। प्रभु मेरे ईश्वर, मैं तेरी शरण आया हूँ। पीछा करने वालों से मेरी रक्षा कर, मेरा उद्धार कर, कहीं ऐसा न हो वे सिंह की तरह मुझे फाड़ डालें, मुझे घसीट ले जाएं और मुझे कोई नहीं बचाए। अनुवाक्य।
प्रभु मेरे परमेश्वर, मैं तेरी शरण आया हूँ।
प्रभु, मेरी धार्मिकता और निर्दोषता के अनुसार तू मेरा न्याय कर। विधर्मियों की दुष्टता मिट जाए, तू धर्मी को प्रतिष्ठित कर। न्यायप्रिय ईश्वर, तू मनुष्य के हृदय की थाह लेता है। अनुवाक्य।
प्रभु मेरे ईश्वर, मैं तेरी शरण आया हूँ।
ईश्वर ही मेरी ढाल है, वह निष्कपट लोगों का उद्धार करता है। वह प्रतिदिन बुराई के कारण क्रोध में आता है। अनुवाक्य।
प्रभु मेरे ईश्वर, मैं तेरी शरण में आया हूँ।
जय घोष। ऐ मसीहा, तेरी महिमा और स्तुति हो।
ऐ मसीहा, तेरी महिमा और स्तुति हो।
अच्छी भूमि पर गिरे हुए बीज वे लोग हैं जो सच्चे और निष्कपट हृदय से वचन सुनकर सुरक्षित रखते हैं और अपने धैर्य के कारण फल लाते हैं।
अनुवाक्य। ऐ मसीहा, तेरी महिमा और स्तुति हो।
संत योहन द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय सात पद संख्या चालीस से तिरपन तक। ये शब्द सुनकर जब जनता में कुछ लोगों ने कहा, यह सचमुच वही नबी है। कुछ ने कहा, यह मसीह है। किंतु कुछ लोगों ने कहा, क्या मसीह गलीलिया से आने वाले हैं? क्या धर्म ग्रंथ यह नहीं कहता कि दाऊद के वंश से, दाऊद के गांव बैतलहम से मसीह को आना है? इस प्रकार ईसा के विषय में लोगों में मतभेद हो गया। कुछ लोग ईसा को गिरफ्तार करना चाहते थे, किंतु किसी ने उन पर हाथ नहीं डाला। जब प्यादे महायाजकों और फरीसियों के पास लौटे तो उन्होंने उनसे पूछा, उसे क्यों नहीं लाए? प्यादों ने उत्तर दिया, जैसा वह मनुष्य बोलता है वैसा कभी कोई नहीं बोला। इस पर फरीसियों ने कहा, क्या तुम भी उसके बहकावे में आ गए हो? क्या नेताओं अथवा फरीसियों में किसी ने उसमें विश्वास किया है? भीड़ की बात दूसरी है। वह संहिता की परवाह नहीं करती और शापित है। निकोदेमुस, जो पहले ईसा से मिलने आया था, उनमें एक था। उसने उनसे कहा, जब तक किसी की सुनवाई नहीं हुई और यह पता नहीं लगा कि उसने क्या किया है, तब तक क्या यह हमारी संहिता के अनुसार उचित है कि किसी को दोषी ठहराया जाए? कहीं आप भी तो गलीली नहीं हैं? पता लगाकर देख लीजिए कि गलीली में नबी नहीं उत्पन्न होता। इसके बाद सब अपने अपने घर चले गए। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है।
क्रिस्त की जय।